हाँ, हेलो आप सभी को। बहुत से लोगों को कन्फ्यूज़न हो रही थी कि जो है CUPB की nd merit list नहीं आई क्योंकि साइट उनकी चल नहीं रही है। तो ऐसे में बहुत से लोगों के पास मैसेज आए हैं कि आपके जो है फ़ीस सबमिट करा दीजिए, आपका अगर नाम आया है प्रोविजनल लिस्ट में। तो बहुत से लोगों को तो ये मेल ही नहीं आया। तो कुछ लोगों को ये कन्फ्यूज़न है कि जिनके कम नंबर है उनका नाम आ गया है, जिनके ज़्यादा नंबर है उनका नाम नहीं आया। तो उसी दुविधा को दूर करने के लिए मैं आपको साथ ये सेकंड लिस्ट शेयर कर रहा हूँ जो छः तारीख को आई है, जो कि पाँच को आनी थी, लेकिन मेरे पास ये आज ही मेल हुई है। तो जैसे ही मेरे पास आई मैंने आप लोगों के लिए वीडियो बनाना शुरू कर दिया। तो इसमें हम जल्दी जल्दी करेंगे ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। तो आप वीडियो को पॉज करके अपना नंबर या फिर अपने नाम देख सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे बात हो रही है master of pharmacy pharmaceutical chemistry की। तो यहाँ पे मैं जूम कर देता हूँ, यहाँ पे आप अपना नाम देख सकते हैं, कोग्नोसी, कोलॉजी, इसमें आप पॉज करके रोक के देख सकते हो। उसके बाद मार्क्स, हाँ, यहाँ पे सबसे लोगों को कन्फ्यूज़न ये हो सकता है कि जो है आ, मैं बात कर रहा हूँ master of pharmacy pharmaceutical chemistry की, कि अनरिजर्व जो सीटें हैं वो कम नंबर लोगों को जो है प्रोवाइड कर दी है, लेकिन ओबीसी की जो सीटें हैं वो ज़्यादा नंबर वालों को मिली है, जबकि होना उल्टा चाहिए। अनरिजर्व में वही कैटेगरी वाले बच्चे जा सकते हैं जिनके नंबर ज़्यादा हो। तो इस कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए मैं आपको बता दूँ, ये वो लोग हैं जिन्होंने जी पैट अपना जो है जनरल कैटेगरी से क्वालिफाई किया, यानी कि जनरल की अगर लिस्ट गई थी वन एटी सिक्स पे, तो इनके जी पैट में वन एटी सिक्स से ज़्यादा मार्क्स थे, इसलिए इनको अनरिजर्व की सीट मिली है। अगर आपको ओबीसी की सीट मिल रही है ज़्यादा नंबर होने पर भी cucet में, तो इसका मतलब ये है कि आपने जो जी पैट है वो ओबीसी कैटेगरी में क्वालिफाई किया है, that is the reason. तो इसके बाद जो है अदर किसी सब्जेक्ट में सिवाय फार्मेसी अदर किसी सब्जेक्ट में कुछ एडिशनल टेस्ट उन्होंने नहीं मांगा हुआ है। तो उसके बाद आप देख सकते हो master of arts, politics, international relations, then economics, education, then English, geography, Hindi, history, journalism and mass communication, political science, psychology, sociology, master of business administration in agri business, master of commerce, master of education in education, master of law, master of library. उसके बाद आप पॉज कर करके एक बार अपना सब्जेक्ट जो देख सकते हैं, biochem, microbiology, applied chemistry, bioinformatics, botany, chemical sciences, medicine, medchem में मास्टर ऑफ साइंस है, master of science in chemistry, ये आप देख सकते हैं पॉज कर करके। टोटल थर्टीन पेजेस हैं। इसमें जूलॉजी का मुझे कोई नाम नहीं दिखा, तो शायद चांस ये हो सकता है कि जूलॉजी की जो है सारी सीटें भर भर चुकी हैं और कोई भी सीट वैकेंट नहीं रही, इस कारण जूलॉजी का नाम ना आया हो। बाकी हो सकता है इसके अंदर हो और सिर्फ मुझसे स्किप हो गया हो, तो एक बार आप इसमें देख सकते हैं। अगर फिर भी किसी को वीडियो क्लियर नहीं है, अगर किसी को नाम अच्छे से दिख नहीं रहा, तो आप कमेंट बॉक्स में या तो अपनी ईमेल आईडी डाल दीजिए या फिर अपना व्हाट्सअप नंबर डाल दीजिए, मैं आपको ये शेयर कर दूँगा। Thank you.